सबके बीच में अब आज इंडियन मार्केट्स के लिए क्या होना चाहिए सेटअप? मिहिर, आपको लगता है आज हम भी एक रीबाउंड करेंगे मॉर्निंग?
देखिए, हमने रीबाउंड कल भी देखा था मार्केट में, तो आज भी उम्मीद तो बनी हुई है। एसजीएक्स निफ्टी के भी संकेत यही हैं, तो रीबाउंड देखने को मिल सकता है। लेकिन हमें थोड़ा सा आज के सेशन के आगे देखना पड़ेगा इस बाज़ार में, और उसकी एक वजह यह है कि देखिए दो चीज़ें हैं। एक तो कल एक बहुत बड़ा ट्रिगर है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक है और उसका जो नतीजा आएगा उसमें नज़र सबकी इसी पर रहेगी कि रेट हाइक हो या नहीं हो। इससे ज़्यादा कंसर्न मार्केट को इस चीज़ को लेकर है कि क्या आरबीआई अपना स्टांस चेंज करेगा, उनकी कमेंट्री महंगाई को लेकर क्या होगी, उनकी कमेंट्री ग्रोथ को लेकर आरबीआई ने जो इन अ वे जो स्टिमुलस दिया हुआ था या फिर एक मॉनेटरी ईजिंग जो की हुई थी वो आरबीआई कितना सस्टेन करेगा, इस पर बाजार की नज़र रहेगी। एक तो ये चीज़ है, और दूसरा आप देखिए इंडियन मार्केट्स में भी अब क्या हो रहा है, अगर आप निफ्टी को भी देखें कल जिस तरह का इसने रीबाउंड दिया है, एक थोड़ा सा जो मुझे आंकड़ा खटक रहा है वो ये है कि मार्केट रिकवरी तो दे रहा है, लेकिन वो जिसे हम कहते हैं कि एक लोअर हाई वाले जोन में है, तो वो एक थोड़ी सी कंसर्न मार्केट के लिए है। और इस वजह से मुझे लगता है कि सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार पचास के बीच से लेकर सत्रह हज़ार, you know, चार सौ, पाँच सौ, ये एक ऐसा लेवल है जिसके बीच में बाज़ार अपना एक लेवल ढूंढने की कोशिश करेगा, कंसोलिडेट करने की कोशिश करेगा। रेंज थोड़ी सी नैरो हो रही है। अब जो हाई है उसका लेवल अगर आप देखें तो वो थोड़ा सा नीचे खिसका है। अब ये आ, कल की पॉलिसी में अगर कोई ऐसा बयान आता है जिससे मार्केट को थोड़ा सा मार्केट थोड़ा सा अपसेट होता है या फिर मार्केट थोड़ा सा निराश होता है, तो ये बाज़ार को उस जोन में प्लेस कर रहा है जहाँ से ये नीचे फिसलने की भी उतनी गुंजाइश रखता है जितना कि ऊपर जाने की रखता है। तो उस लिहाज से मेरे ख्याल से आ, कल का ट्रिगर जो है वो मार्केट के लिए काफ़ी ज़रूरी होगा। लेकिन जो दूसरा मुद्दा आपने कहा यूएस में रिकवरी और यूएस मार्केट का परफॉर्मेंस, उसमें और एक चीज़ भी हमें जोड़नी चाहिए कि जियोपॉलिटिकल ट्रिगर्स जो हैं, देखिए एक जिसे हम कहते हैं कि कोल्ड वॉर के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि सारे देश मिलकर एक जो स्ट्रेस है उसे डिफ्यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने देखा फ्रेंच प्रेसिडेंट पहले रशिया गए, फिर उन्होंने यूक्रेन में बैठक की, इस बीच जो जर्मन प्राइम मिनिस्टर हैं वो यूएस में थे और वो यूएस के साथ बैठक कर रहे थे। तो एक जिसे हम कहते हैं कि ग्लोबल एफर्ट इस समय चल रहा है इस स्ट्रेस को डिफ्यूज़ करने के लिए। लेकिन अब बाइडन के मन में क्या है वो तो खैर वो ही जाने, लेकिन उनके बयान दरअसल ज़्यादा हॉकिश हैं बजाय पुतिन के, और वो बार बार ये कह रहे हैं कि नहीं रशिया हमला करेगा, रशिया हमला करेगा, जबकि रशिया बार बार ये कह रहा है कि हम ऐसा कुछ नहीं करने वाले हैं, यूएस वॉर मॉन्गरिंग कर रहा है। इन सब के बीच क्रूड जो है वो आउट ऑफ, क्योंकि देखिए ये कंसर्न सिर्फ हमारे लिए नहीं, ये कंसर्न दुनिया भर की बड़ी इकोनॉमीज के लिए है इंक्लूडिंग यूएस। तो एक तरफ आप ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं कि जिससे जो एनर्जी क्राइसिस है या फिर एनर्जी इन्फ्लेशन है वो दुनिया भर में बढ़ सकता है। तो दूसरी तरफ आप ईरान पर सैंक्शंस घटाने की बात करें जिससे कि एक जिसे हम कहते हैं न्यूट्रलाइजिंग इफेक्ट हो जाए। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है प्ले आउट जो इस समय जियोपॉलिटिकली हो रहा है। लेकिन जहाँ तक भारतीय बाज़ारों का सवाल है, इस समय ये कहना मुश्किल है कि बाज़ार यहाँ से बिल्कुल ब्रेक ब्रेकआउट दे देगा और ऊपर चले जाएगा। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि 17,500 के आगे अगर निकलता है बाज़ार तो भरोसा और बढ़ सकता है और फिर 17,700 तक के लेवल्स पर नज़र रखी जा सकती है। लेकिन कल दलाल स्ट्रीट के लिए जो ट्रिगर है वो दरअसल मेन स्ट्रीट से आएगा, आरबीआई की पॉलिसी से आएगा, इस पर नज़र रखनी पड़ेगी। तो आज जो सेकेंड हाफ है मार्केट का, उसमें हो सकता है मार्केट बहुत ज़्यादा एडवेंचरस बनने की कोशिश ना करे और ये जो बढ़त है जो हम इस समय एसजीएक्स निफ्टी पर भी देख रहे हैं, या तो उसे सस्टेन करे या फिर थोड़ा सा हल्का हो जाए।
ऑल राइट, बिल्कुल, अब तो ये सारे ट्रिगर्स रहेंगे। अब देखना होगा कि किस तरह से आगे पैन आउट होती हैं सिचुएशंस। मॉनेटरी पॉलिसी पर भी नज़र होगी, यूएस और ईरान के बीच में जो जियोपॉलिटिकल।